फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, Drugs Controller General of India ने Indian pharma company Dr Reddy Laboratories Limited की लेबोरेटरीज में रूस के Sputnik-V Vaccine के Third Stage का Trial करने के Proposal को रिजेक्ट कर दिया है, क्योंकि इनिशियल Trial को विदेशी आबादी के एक स्मॉल ग्रुप पर ही इस्तेमाल करते देखा गया है। आपको बता दें कि रूस ने कोरोना वायरस की दुनिया की पहली इफेक्टिव वैक्सीन बनाने का दावा किया था। रूस के इस ऐलान के बाद डॉक्टर रेड्डी लैब ने Sputnik-V Vaccine के क्लिनिकल Trial के साथ साथ उसके डिस्ट्रीब्यूशन के लिए रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड के साथ हाथ मिलाया था। हालांकि ग्लोबल एक्सपर्ट्स ने वैक्सीन की सुरक्षा को लेकर चिंता जताई, क्योंकि इसे कुछ समय में ही रोल आउट कर दिया गया था। नेक्स्ट अपडेट है, Hindustan Coca-Cola Beverages, जो Coca Cola India की सबसे बड़ी bottling partner है, उसने अपने एम्प्लॉयज के लिए permanent work from home facility को लागू किया है। ये एम्प्लॉयज पर डिपेंड करता है कि वो इस फैसिलिटी का इस्तेमाल करना चाहते हैं या नहीं। ये company Maaza, Thums Up, Sprite और कोका कोला के दूसरे ड्रिंक्स तैयार करती है। पूरे देश में इसकी 15 फैक्ट्रीज हैं। कंपनी के अनुसार जिन एम्प्लॉयज के लिए ऑफिस आना जरूरी नहीं है वो परमानेंट अपने घरों से काम कर सकते हैं। हालांकि जिन लोगों के लिए ऑफिस या फैक्ट्री पहुंचना जरूरी है उन्हें ऑफिस आना होगा। नेक्स्ट अपडेट है, 12 से ज्यादा कंपनीज ने देश भर में private trains का परिचालन करने के लिए अपनी एप्लीकेशन सौंप दी है। इनमें Cube Highways, GMR Highway, IRCTC, Larsen and Toubro जैसे 15 नाम शामिल हैं। टोटल 12 क्लस्टर्स पर 150 एप्लीकेशंस रिसीव हुई हैं, जिन पर private trains चलाई जाएंगी। हालांकि Alstom, Siemens, NIIF, ISQ Asia Infra Investment, Sterlite और टीटागढ़ वेगन्स जैसी कंपनीज ने शुरुआत में इंटरेस्ट दिखाया था, मगर बाद में बोली नहीं लगाई। इस प्रोजेक्ट में 30,000 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट होगा और क्लस्टर्स 2021 के फरवरी महीने तक सौंपे जाने की उम्मीद है। Arvind Aviation, BHEL, SA Gateway Rail Freight, Melampati Power, Megha Engineering, PNC Infratech, RK Associates, Welspun Enterprises जैसी कंपनीज ने भी एप्लीकेशन फाइल की है। नेक्स्ट अपडेट है, ऐसी खबरें आ रही थी कि लोन में फंसी और बैंकरप्ट हो चुकी एयरलाइंस कंपनी Jet Airways को नए ओनर्स मिल गए हैं। बताया जा रहा था कि लंदन की asset management company Kalrock Capital और यूएई के investor Murari Lal Jalan Jet Airways के नए ओनर्स चुने गए हैं। लेकिन अब Jet Airways ने इन खबरों को सिरे से नकार दिया है। कंपनी ने कहा है कि कैलरॉक कैपिटल और मुरारी लाल जैन ने Jet Airways को खरीदने की बिड नहीं जीती है।
Jet Airways ने अपने नोटिफिकेशन में कहा है कि अभी एयरलाइंस के खरीदार पर अंतिम फैसला नहीं हुआ है। नेक्स्ट अपडेट है, Forbes ने इस साल के टॉप 100 सबसे अमीर भारतीयों की लिस्ट जारी कर दी है। इस साल इस लिस्ट में कई नए नाम शामिल हुए हैं। इस साल लिस्ट में शामिल टॉप 100 ने 517.5 बिलियन डॉलर्स की प्रॉपर्टी जोड़ी है, जो कि पिछले साल की लिस्ट में शामिल लोगों के टोटल एसेट से 14 परसेंट ज्यादा है। पहले नंबर पर मुकेश अंबानी का नाम शामिल है, उनकी वेल्थ 88.7 बिलियन डॉलर्स है। Forbes की लिस्ट में दूसरे नंबर पर गौतम अडानी है, इनकी वेल्थ 25.2 बिलियन डॉलर्स है। तीसरे नंबर पर शिव नाडर का नाम है, इनकी वेल्थ 20.4 बिलियन डॉलर्स है। चौथे नंबर पर डी मार्ट के मालिक राधा किशन दमानी है, इनकी वेल्थ 15.4 बिलियन डॉलर्स है। पांचवें नंबर पर हिंदुजा ब्रदर्स का नाम शामिल है, इनकी वेल्थ 12.8 बिलियन डॉलर्स है। नेक्स्ट अपडेट है, गूगल के साथ हुए विवाद के बाद डिजिटल पेमेंट कंपनी पेटीएम ने अपना ऐप स्टोर लॉन्च कर दिया है। इसका नाम पेटीएम ने मिनी ऐप स्टोर रखा है। पेटीएम का मिनी ऐप स्टोर भी गूगल प्ले स्टोर जैसे किसी ऐप स्टोर की ही तरह है, जहां ऐप्स पब्लिश होंगे जिनका इंटरफेस मोबाइल ऐप की तरह ही होगा। पेटीएम मिनी ऐप स्टोर पर developers Paytm payment bank, Paytm wallet, net banking, UPI और कार्ड से पेमेंट कर सकेंगे। पेटीएम के अनुसार इस प्लेटफॉर्म पर डेवलपर्स से ऐप या कंटेंट सेल के लिए कोई पैसे नहीं लिए जाएंगे। वहीं गूगल प्ले स्टोर पर अगर कोई डेवलपर प्ले स्टोर से कोई ऐप या कंटेंट बेचता है तो उसे 30% गूगल को देना पड़ता है। पेटीएम को उम्मीद है कि मिनी ऐप स्टोर भारतीय डेवलपर्स के लिए फायदेमंद साबित होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना सीखना चाहते हैं तो आपको मिल रहा है एक खास मौका, जिसमें आप हमारे किसी भी कोर्स पर 14 दिनों का फ्री ट्रायल ले सकते हैं, यानी पहले सीखें फिर पे करें। साथ ही आप सब्सक्रिप्शन को 14 दिन के अंदर कभी भी कैंसिल कर सकते हैं, इसमें आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। तो अब देर कैसी, ऑफर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में अवेलेबल है। नेक्स्ट अपडेट है, दिवाली से पहले सरकार ने Chinese LED lights के इंपोर्ट पर सख्त नजर रखना शुरू कर दिया है। सरकार ने कुछ नियम बनाए हैं और इंपोर्ट की गई LED lights को ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड यानी बीआईएस के नियमों पर खरा उतरना होगा। सरकार का ये कदम LED lights के इंपोर्ट को कम करने के मोटिव से उठाया गया है, जिनका इंडियन मार्केट में दबदबा है। Directorate General of Foreign Trade ने फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में कुछ चेंजेस किए हैं। इसके तहत क्वालिटी चेक करने के लिए बीआईएस रैंडम सैंपल लेकर लैब में उनकी टेस्टिंग करवाता है। ऑर्डर के अनुसार अगर कोई सैंपल टेस्ट पास नहीं कर पाता है तो उसका पूरा शिपमेंट ही बर्बाद कर दिया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट है, Zee Entertainment Entrepreneurs Limited के independent director Manish Chokhani ने insider trading rules का वॉयलेशन करने को लेकर 8.2 लाख रुपीस का जुर्माना चुका दिया है। जील के अनुसार कंपनी ने ये amount capital market regulator SEBI द्वारा ऑपरेट किए जाने वाले investor protection and education fund में डाल दिया है। चोखानी ने इस साल अगस्त में जील के one lakh shares two hundred rupees पर शेयर के एवरेज प्राइस पर अक्वायर किए थे। ये शेयर 19 अगस्त 2020 को एक पार्टनरशिप फर्म के नाम पर खरीदे गए। ये खरीदारी कंपनी के 2020 में फ़र्स्ट क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पब्लिकेशन के एक दिन के बाद की गई, लेकिन खरीदारी रिजल्ट पब्लिकेशन के 48 घंटे के बाद तय समय पर बिजनेस विंडो खुलने से पहले की गई। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.